नमस्कार दोस्तों, welcome to World Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan. चलिए स्टार्ट करते हैं 14 दिसंबर 2020 के daily current affairs MCQs। अगर आपको सीरीज पसंद आ रही है, आप चाहते हैं कि इसको आप सपोर्ट करें, तो लाइक बटन जरूर दबाइएगा। Like the video as much as you can. और आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, घर बैठे आप चाहते हैं कि SSC, bank, railways, MPPSC, UPPSC की प्रिपरेशन करें, तो Unacademy के कोर्सेज इसके लिए अवेलेबल है। सिंपली Unacademy की वेबसाइट पे जाओ या फिर ऐप पे जाओ, क्लिक करो यहाँ पर कोर्स पर और यूज करो code PD10 to get discount. ये होंगे ओरिजिनल प्राइसेस, ये पे मत कर देना। सिंपली यहाँ पर जो डिस्काउंटेड प्राइस है ये पे करिएगा फॉर वेरियस एग्जाम कोर्सेज। और पेमेंट के भी यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं, UPI, net banking, cards, you can even pay in parts. Okay, तो ये आपके सामने काफी आसान क्वेश्चन है। और बाय the way अब मैं क्वेश्चन को मार्क करूंगा इंपॉर्टेंट और वेरी इंपॉर्टेंट की कैटेगरी में, तो जो ये मार्क है इस पर भी ध्यान रखना। क्वेश्चन आपके सामने ये है कि भूटान, जो इंडिया का एक पड़ोसी मुल्क है, हाल ही में भूटान ने एक देश के साथ फॉर्मल डिप्लोमेटिक रिलेशंस एस्टैब्लिश किए हैं। औपचारिक रूप से अब डिप्लोमेटिक संबंध यहाँ पे स्थापित किए हैं। आपको बताना है वो देश कौन सा है। एक बार पॉज करके अटेंड कर लो। देखिए यहाँ पे जो सही आंसर है ये है B Israel. Now diplomatic relations establish हो चुके हैं, इसका मतलब क्या है? क्या अब इजराइल और भूटान की एम्बेसी होगी? नहीं, देखो जरूरी नहीं है। भूटान एक ऐसा देश है जो बाहर की दुनिया से बहुत कम कम्युनिकेट करता है। 1999 तक इस देश में कोई टीवी या फिर इंटरनेट अलाउड नहीं था। और आज भी आप अगर देखो तो भूटान की जो राजधानी है वहां पे आपको बस तीन देशों की एम्बेसी मिलेगी। ये तीन देश है इंडिया, बांग्लादेश और कुवैत। मगर ओवरऑल आप अगर काउंट करो इसराइल को तो भूटान के 54 कंट्रीज के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशंस एस्टैब्लिश हो चुके हैं। सो ये जो पॉइंट है ये याद रखना। आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन थोड़ा सा टफ है, जो लोग जेन्युइनली फॉलो करते हैं current affairs यही इसको आंसर कर पाएंगे। Recently International Energy Storage Alliance IESA काफी हद तक न्यूज में है क्योंकि इन्होंने कोलैबोरेशन करी है एक ऑर्गेनाइजेशन के साथ एनर्जी स्टोरेज को लेकर। तो एक बार वीडियो पॉज करके इसका आंसर करो। सो यहाँ पर जो सही आंसर है ये है C, United Nations Industrial Development Organisation, मतलब कि UNIDO। ये लोग अब क्या करेंगे कि IESA के साथ इंडिया में हम ऊर्जा का भंडार किस तरीके से बढ़ा सकते हैं, ऊर्जा को स्टोर करने की जो कैपेसिटी है ये कैसे बढ़ा सकते हैं, इस पे काम करेंगे। और यहाँ पे आप देख पाएंगे इसका आर्टिकल है IESA UNIDO tie up to boost energy storage in India. और जब हम बात करते हैं एनर्जी स्टोरेज तो यहाँ पे बहुत सी चीजें आ जाती हैं। हम यहाँ पे बात कर रहे हैं सोलर पावर है, ठीक है, आपने बहुत सारे सोलर पैनल लगा लिए, मगर एनर्जी को स्टोर करने के लिए आपको चाहिए बैटरीज, तो ये भी हो गया एनर्जी स्टोरेज। आपके पास विंड टर्बाइन बहुत सारी है, वहां से जो ऊर्जा आ रही है उसको भी आप स्टोर करोगे, तो एनर्जी स्टोरेज इंडिया के लिए काफी बड़ा इशू है। और वहां पे United Nations Industrial Development Organisation India की हेल्प करेगी। और इस संगठन के जो हेडक्वार्टर्स हैं ये आपको मिलेंगे वियना ऑस्ट्रिया में। ऑलराइट, सो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। Who among the following was awarded the TIE life time achievement award? ये आजकल काफी न्यूज में है। देखो TIE है एक NGO, non government organisation, और ये दुनिया भर में काम करते हैं। रिसेंटली इन्होंने दिया है एक बहुत ही important award, life time achievement award posthumously. Posthumously मतलब कि मरने के बाद।
तो आपको बताना है कि ये अवार्ड किसको मिला है। यहाँ पे देखो जो सही आंसर है, अब मैं आपको बता रहा हूँ, ये है D, F C Kohli. F C Kohli साहब अपने आप में लेजेंड थे। इनको कहा जाता है the father of Indian IT industry, क्योंकि ये थे फाउंडर और पहले CEO of Tata Consultancy Services, India की सबसे बड़ी software service corporation. So F C Kohli साहब को तो मिला है यहाँ पर पोस्टह्यूमसली अवार्ड, मगर एक और अवार्ड दिया गया है यहाँ पर लाइफ टाइम अचीवमेंट का, और ये दिया गया है बिल गेट्स को। ठीक है, Bill Gates the founder of Microsoft और philanthropist, he has been awarded the T I E life time achievement award. Moving forward next question यहाँ पे है रविंद्रनाथ टैगोर से related. Recently Rabindranath Tagore literary prize 2020 award किया गया है राजकमल झा को। अब यहाँ पे आपको यह बताना है कि किस नॉवल के लिए इनको ये अवार्ड मिला है। आपके सामने ये ऑप्शंस हैं, एक बार वीडियो पॉज करके इसको अटेंड कर लो। अच्छा, तो यहाँ पे जो सही आंसर है ये है B, the city and the sea. और यहाँ पर आप देख पाओगे वेरियस पब्लिशिंग हाउसेज ने इस पर ट्वीट करी है। ये ट्वीट है पेंगुइन इंडिया की, the city and the sea by Rajkamal Jha has won Rabindranath Tagore literary prize 2020। और बाय द वे जो ये किताब है ये है 2012 के निर्भया रेप और मर्डर केस पर। नाउ एक और बात मैं ऐड कर दूं, इस अवार्ड के नाम से लगता है कि बहुत ही पुराना अवार्ड होगा, मगर नहीं, ये जो अवार्ड है पहली बात तो भारत सरकार का अवार्ड नहीं है। ये अवार्ड देती है एक US based independent non profit publishing house company MPF, और ये अवार्ड एक्चुअली शुरू ही हुआ था 2018 में, ठीक है। और लिटरेरी अवार्ड के साथ साथ एक और अवार्ड भी ये देते हैं ये लोग, अवार्ड फॉर सोशल अचीवमेंट। उन लोगों को ये अवार्ड मिलता है जिन्होंने ह्यूमैनिटी के लिए काफी कुछ किया है। तो जो 2020 का अवार्ड है ये, ये दिया गया है to the late Sultan of Oman. Alright, so आगे बढ़ते हैं। अच्छा, ये जो क्वेश्चन है ये है वेरी इंपॉर्टेंट। आजकल महाराष्ट्र का जो शक्ति बिल है ये काफी हद तक न्यूज, इस पर बहुत से आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं। क्वेश्चन ये है कि ये बिल किस बारे में है। आपके सामने ऑप्शंस हैं सेक्सुअल क्राइम, आतंकवाद, फाइनेंशियल क्राइम्स या फिर सेडिशन। सेडिशन मतलब कि देशद्रोह, अपनी सरकार के अगेंस्ट जब आप बात करना स्टार्ट कर देते हो तो उसको कहते हैं सेडिशन। तो एक बार वीडियो पॉज करके इसको अटेंड कर लो। ऑलराइट, यहाँ पे जो सही आंसर है ये है ए, सेक्सुअल क्राइम। और इस पर अभी by the way draft bill बना है, अभी इसको महाराष्ट्र की जो असेंबली है वहां पे वोटिंग के जरिए पास करना बाकी है। और इस बिल को लेकर काफी कंट्रोवर्सी भी है, क्योंकि कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि इस बिल का गलत उपयोग भी हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर डेथ पेनल्टी तक का प्रोविजन है for rape and violence against women and children. और इस बिल में एक सेक्शन है, सेक्शन 354E, इसमें यह भी लिखा है कि अगर एक वुमेन को लगता है कि उसे डेंजर है, उसे इंटिमिडेट किया जा रहा है, उसे डराया जा रहा है, तो उस ऑफेंस की जो सजा है वो भी है 2 साल की जेल और 1 लाख रुपए का फाइन। ऑलराइट, सो आगे बढ़ते हैं। आज के समय एक ऐप बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है। ये ऐप लॉन्च करी है ministry of health and family welfare ने।
इस ऐप का काम ये होगा कि ये करेगी real time monitoring of COVID 19 vaccine delivery. Vaccine कौन देगा, वैक्सीन किसको लगाई जाएगी, उसके आगे का जो प्रोसेस होगा, ये सब मॉनिटर किया जाएगा इस ऐप के जरिए। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऐप है ये। तो आपको बताना है यहाँ पे इस ऐप का नाम क्या है। एक बार वीडियो पॉज करके अटेंड कर लो। यहाँ पे जो सही आंसर है ये है कोविन। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, make sure to remember this, क्योंकि आने वाले समय में ये ऐप बहुत यूज होगी और कई लोग इसको डाउनलोड करेंगे। और कोविन देखो अपने आप में एक अपग्रेडेड वर्जन है एक पुरानी ऐप का जिसका नाम था इलेक्ट्रॉनिक वैक्सीन इंटेलिजेंस नेटवर्क। ये ऐप उन लोगों के लिए यूजफुल है जो ये वैक्सीन देंगे और जो ये वैक्सीन रिसीव करेंगे। और बाय द वे जो ये वैक्सीन है सबसे पहले दी जाएगी उन लोगों को जो आज के समय हेल्थ केयर वर्कर्स हैं, नर्सेज, डॉक्टर्स जो आज के समय काम कर रहे हैं इन हॉस्पिटल्स एज कोविड वॉरियर्स। आगे बढ़ते हैं। रिसेंटली प्रधानमंत्री ने एड्रेस किया है इंटरनेशनल भारती फेस्टिवल 2020 को और इस इवेंट ने सेलिब्रेट करी है 138 बर्थ एनिवर्सरी ऑफ सुब्रमण्य भारती। तो आपको यहाँ पर यह बताना है कि सुब्रमण्य भारती जी की जो बर्थ एनिवर्सरी है ये हर साल कब ऑब्जर्व की जाती है। आपके सामने यहाँ पे ऑप्शंस हैं 11 दिसंबर, 10 दिसंबर, 7 दिसंबर, 1 दिसंबर। अगेन वेरी इंपॉर्टेंट कैटेगरी का क्वेश्चन है ये। यहाँ पे जो सही आंसर है ये है ए, इलेवेंथ दिसंबर। और भारती साहब के बारे में मैं आपको ये बता दूं कि ये एक लेजेंडरी पोएट थे ऑफ तमिल लिटरेचर। इनको कहा जाता है the father of modern Tamil style. यहाँ पे आप देख पाएंगे इनका एक पोस्टर भी है और हर साल इनके नाम से एक अवार्ड भी दिया जाता है, भारती अवार्ड। और इस साल जो ये अवार्ड है ये दिया गया है श्री सैनी विश्वनाथन को। यहाँ पे आप देख पाएंगे पीएम मोदी जी की एक कमेंट है, I am pleased to present Bharati award this year to great scholar Shri Seeni Viswanathan ji who has dedicated his entire life to research on Bharati's work. Alright, so moving on, अगला क्वेश्चन है नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको ये बताना है कि राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस हर साल हम कब मनाते हैं। आपके सामने यहाँ पे ऑप्शन है, एक बार वीडियो पॉज करके इसको अटेंड कर लो। नाउ इसका जो सही आंसर है ये है दिसंबर 14। तो आज के ही दिन है एनर्जी कंजर्वेशन डे। तो आप कोशिश करिएगा अपने घर में जहां भी हो सके एनर्जी कम यूज करिएगा, because today is the national energy conservation day. आगे बढ़ते हैं, ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है, सुपर इंपॉर्टेंट मैं कहूंगा इसको मैं। यहाँ पे लिखा है कि इनमें से कौन से देश को होस्ट करेंगे क्लाइमेट चेंज एम्बिशन समिट 2020 का यूनाइटेड नेशंस के साथ। ये बहुत न्यूज में है। देखो पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट साइन हुआ था आज से 5 साल पहले, तो 5 साल हो चुके हैं पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट को, तो उसी को ऑब्जर्व करने के लिए यूएन होस्ट कर रहा है क्लाइमेट एम्बिशन समिट 2020। तो इसको यूएन तो होस्ट करेगा, मगर दो और कंट्रीज भी यहाँ पर यूएन का साथ देगी इसको होस्ट करने में। तो वो जो दो देश है कौन से हैं, एक बार वीडियो पॉज करके अटेंड कर लो। नाउ यहाँ पे जो सही आंसर है बता रहा हूँ, सही आंसर है यहाँ पर ए, यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस। ये जो देश है यहाँ पे आप देख पाएंगे आर्टिकल है ऑल इंडिया रेडियो का।
Speaking at climate ambition summit 2020 co hosted by United Nations, United Kingdom और फ्रांस। पीएम मोदी ने यहाँ पे बताया है कि इंडिया ने अब तक क्या प्रोग्रेस करी है पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट के अंडर, और बहुत से कंट्रीज ने यहाँ पर फिर से प्लेज किया है, वादा किया है कि मिलकर ये लड़ेंगे क्लाइमेट चेंज के अगेंस्ट। तो वेरी इंपॉर्टेंट समिट और सारे पॉइंट्स इस समिट से रिलेटेड they are very important. आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर लिखा है कि हाल ही में केंद्रीय कैबिनेट ने लक्षद्वीप समूह और निम्नलिखित में से किस शहर के बीच पनडुब्बी ओएफसी कनेक्टिविटी को मंजूरी दी है। मतलब कि फाइबर ऑप्टिकल केबल जो है यहाँ पे बिछाई जाएगी लक्षद्वीप और किस शहर के बीच में। तो यहाँ पे आपके ऑप्शंस हैं चेन्नई, कन्नूर, कोची, कोझिकोडे। एक बार वीडियो पॉज करके इसको अटेम्प्ट कर लो। यहाँ पे जो सही आंसर है ये है कोची, ठीक है। यहाँ पे आप अगर देखेंगे द इकोनॉमिक टाइम्स का आर्टिकल है, government approves submarine optical fibre cables connectivity between Kochi and Lakshadweep islands. Alright, so अब हम पहुंच चुके हैं उस क्वेश्चन पे जिसका आंसर आप सब लोगों को करना है। क्वेश्चन आपके सामने ये है कि जो भी पब्लिक सेक्टर बैंक होते हैं, Punjab National Bank, Bank of Baroda, इनके जो चेयरमैन हैं इनको कौन सेलेक्ट करता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, यूपीएससी प्रीलिम्स में आया था 2019 के। तो आपकी ऑप्शंस है banks board bureau, Reserve Bank of India, Union Ministry of Finance या फिर मैनेजमेंट ऑफ कंसर्न बैंक। नीचे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर करो, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और इसी के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.